जैसिति कुछना दोस्ता है इतने कुछ ऑक्सिजिएन थ्रेफ के इंपोर्टेंट वह बढ़ाएंगी जब भी शाइनोसिश है ऑक्सिजिए बालेवल बोड़े में कम हो जाता है अब ऑक्सिएन थ्रेफ के गाम में ली जाती है एरेस्पारेट के डिफिकुल्टी हो तो इसमे नेजर करनला को चैंज कितने करेंटे के बाद में करते है तो यह होता है एड हावर यानि एड हावर के बाद में उसको चैंज कर देते है यानि एवरी हेड। एवरी एट हाउर में नेज़रेकंडर चैंज करते हैं और फ़लो रहेट रहेगा वन से 4 लेटर पर मेंट नेज़ो फेरेंजल करते हैं नोट से फेरेंग्स तक एक ठाटर डाल जाता है तो उसको फ़लो रहेट रहेगी वन से 6 लेटर एक इसको भी every eight hour में चैंज करते हैं every eight hour में चैंज करते हैं एक चैंजिंग टाम की बात की जायते हो याई है इक नहीं ते बाद में चैंज कर दी जाता है ताकि infections नहां जोक्सनी ठरपी दे रहे हैं उसकी विजह से को infection नहां कि में नेक्स्ट है सिंपटीफार मास्क का जो खूलोरेट रहेगा वो 68 लेटर रहेगा पर में दिश्क मास्क किर यहोर के बाद में चैझस करते हैं, जो बी मास्क कम में में उसको 24 आट के Ma BSK कण करते हैं , ताकि जो अपने oxygen therapy दे रहे हैं उसकी विज़े से कोई infection ये complications ना आए नेक्स्ट है ट्रांस-tracheal के थेर्टर यार नहीं ट्रांस-tracheal के थेर्टर ये ट्रांस-tracheal oxygen therapy के नाव से जानते हैं इसको उसका अब जो ट्रेक्या के डारेक्ट इंसेट की जाती है अगर अप्र रेस्परेट्री और स्टेक्स पोड तो ये ट्रेक्या से इंसेट करते हैं ट्रांस-tracheal के थेर्टर जिसके जो फ्लोरेट होगा वह वह 1-4 लिटर पर मेंट रहेगा उसके जाते हैं वेंशुरी म इन्तादि है कि जो बी अव्म काम में लेते हैं इसको 24 हूर में चैन्ज करते है और एक ब्रत रहो जाता है कि एल्कोहुल यह सब्टेट से साफ करते हैं यह एल्कोहुल से इसको साफ किया जाता है कि एवरी एट आउर में तक कि इंफेक्शन को कम किया जाए और इसको 24 से 48 आउर के बाद में चैन्ज किया जाता है कि ओके थैंक्यू फ्रेंट्स